नमस्ते, मैं पल्लवी हूं और आप भारत एक नई सोच देख रहे हैं। बीजेपी की वॉशिंग पाउडर के बारे में आपने सुना है या नहीं कि कोई भी जो भ्रष्टाचारी हो वो बीजेपी की पार्टी ज्वाइन करे और बीजेपी की वॉशिंग मशीन में मोदी के डिटर्जेंट पाउडर से धुल जाए तो उस पर लगे सारे दाग धब्बे बिल्कुल वैसे ही साफ हो जाते हैं जैसे आप किसी महंगे ब्रांड के सर्फ से अपना कपड़ा धुलें तो। अब ये बात आज क्यों छिड़ गई है ये आप सोच रहे होंगे, तो आपको याद ही होगा Chandrababu Naidu और नीतीश कुमार का नाम लोकसभा चुनाव में कितनी बार लिया गया। ये दो बैसाखी थी जिसके सहारे बीजेपी की नैया पार हो गई, एनडीए गुट जो है वो सरकार बना पाई थी। अब नीतीश कुमार तो आए दिन मुंह बिचकाए रहते हैं, कभी इसलिए कभी उस लिए कभी उस लिए, उनका मुंह जो है वो फुला ही रहता है एनडीए गठबंधन में। लेकिन अब Chandrababu Naidu को एक विशेष प्रकार की राहत जो है वो मिलती नजर आई। Chandrababu Naidu पर एक गंभीर आरोप लगा था जिसकी वजह से उन्हें करीब करीब दो साल जो है वो जेल काटनी पड़ी थी और आज उसी मामले में ED ने उन्हें क्लीन चिट दे दिया है। यानी कि ED का ये कहना है कि इस तरीके का कोई भ्रष्टाचार Chandrababu Naidu यानी कि तेलुगु देशम पार्टी ने किया ही नहीं है। अब उनको ये जो क्लीन चिट मिली है इस पर सोशल मीडिया पर लगातार लिखा जा रहा है कि मोदी के वॉशिंग पाउडर में अजीत पवार से लेके वो तमाम नेता धुल गए थे, अब की बारी जो है वो इनकी थी और इस बार इनको मौका मिला है। इस तरीके की चीज़ें लिखी जा रही हैं। अब Chandrababu Naidu पर गंभीर आरोपों में तीन सौ इकहत्तर करोड़ रुपए जो है उसका उसके धांधली का आरोप लगा था और ये जो तीन सौ इकहत्तर करोड़ रुपए घोटाला जिसके जिस जिसका आरोप उनको लगा था, उसके बाद उन्हें सीआईडी ने जो है वो हिरासत में लिया था, जेल में रहे थे। उसके बाद आज जब ED इन्हें जो है वो क्लीन चिट दे देती है, इनके दामन पर कोई दाग नहीं है ये कहती है, तो देखिए लोग कैसे कैसे रिएक्शन दे रहे हैं। लोग जो है मोदी सरफ दिखा रहे हैं, इस तरफ देखिए मोदी सरफ दिखाकर कह रहे हैं कि इसी वाले डिटर्जेंट पाउडर से Chandrababu Naidu को धुला गया है और धुलने के बाद वो एकदम पाक साफ हो गए हैं, एकदम चमचमा रहे हैं, अब उनके ऊपर कोई दाग बचा नहीं है। इस तरीके की चीज़ें लगातार जो है वो कही जा रही हैं। अब Chandrababu Naidu पर जो है अमित शाह का भी एक कमेंट है, हो सकता है उस समय वो विपक्ष में रहे होंगे इसलिए शायद इस तरीके का कमेंट किया गया होगा, वो वीडियो मैं आपको दिखाऊंगी। लेकिन इससे पहले आपको ये जानना ज़रूरी है कि आखिर Chandrababu Naidu पर किस तरीके का आरोप जो है वो लगा था और किस चीज़ के लिए उन पर आरोप लगा था। तो ये जो तीन सौ इकहत्तर करोड़ रुपए के धांधली का आरोप जो उन पर लगा था, वो जो युवा के कौशल के लिए जो पैसा सरकार की तरफ से आता है, यानी कि कौशल विकास योजना के तहत जो पैसा सरकार देती है, उसमें धांधली का इन पर बड़ा-बड़ा आरोप लगा था। और ये कहा गया था कि युवाओं के प्रशिक्षण के लिए जो मोटा पैसा जो है वो सरकारों को दिया जाता है ताकि वो अपने राज्य के युवाओं को कौशल विकास योजना के तहत ट्रेंड कर सकें, उस पैसे में जो है वो धांधली जो है वो Chandrababu Naidu ने की थी और इस उनका बड़ा आरोप लगा था, उन्हें जेल की हवा खानी पड़ी थी और आज उनके दामन में कोई दाग नहीं है। इस तरीके की चीज़ें जो है वो दिखाई जा रही हैं, बताई जा रही हैं। बाकी Chandrababu Naidu जिस वॉशिंग पाउडर से धुले हैं, उससे पहले भी कई नेता जो है इस वॉशिंग पाउडर से धुले जा चुके हैं, उनका दामन जो है वो साफ हो चुका है। कुछ कमेंट मैं पढ़ना चाहती हूँ, लेकिन उससे पहले आप सभी को कुछ नाम भी याद होगा कि ये जो लोग हैं, जैसे जो लोग लगातार ये कह रहे हैं कि आज Chandrababu Naidu को ED ने उनको जो है वो निर्दोष साबित कर दिया, उन उनके दामन को क्लीन चिट दे दी, तो आज जो है लोग लगातार विरोध कर रहे हैं। ऐसा नहीं है, इससे पहले भी अजीत पवार से लेकर प्रफुल्ल पटो पटेल से लेकर आज तमाम ऐसे नेता हैं जिनको लगातार जो है इस तरीके से पहले जो है वो विपक्ष के नेताओं को ED सीबीआई का डर दिखाया जाता है, उसके बाद उनको जो है वो जेल की डर दिखाया जाता है, उसके बाद जो कोई जो है वो बीजेपी में शामिल हो जाता है उसके दामन जो है वो साफ हो जाते हैं। इस तरीके का आरोप विपक्ष लगाती रही है, कांग्रेस लगाती रही है और आज उसी का एक जीता जागता उदाहरण जो है वो देखने को मिला। और लगातार जो है वो ट्वीट जो है वो किया जा रहा है, लगातार चीज़ें दिखाई जा रही हैं। इसमें एक फ़ोटो बनाई गई है, ये बताया गया है कि Modi के वॉशिंग पाउडर से धुल निकले Chandrababu Naidu और उसके उनके ऊपर जो ये बड़े-बड़े आरोप लगे हैं उन सभी आरोपों के बारे में बताया जा रहा है। एक, एक जो है वो अमित शाह की बाइट है, वो मैं आपको दिखाती हूँ कैसे जब Chandrababu Naidu विपक्ष में थे तो अमित शाह मंचों पर खड़े होकर Chandrababu Naidu के बारे में बोला करते थे और आज जब उन्हीं के सहारे, उन्हीं के बैसाखी के सहारे सरकार चल रही है तो उनके दामन को कैसे पाक साफ बताने में ED, सीबीआई और सरकार लगी हुई है, ये जानेंगे। लेकिन सबसे पहले ये सुनिए।
और आपका और विकास का कोई लेन देन नहीं है, आपका और भ्रष्टाचार का सीधा लेन देन है चंद्रबाबू जी, आपका और करप्शन का सीधा लेन देन है। मैं चंद्रबाबू जी को एक शार्प क्वेश्चन पूछना चाहता हूं। आपका क्षेत्र रायलसीमा के अंदर चौदह साल आप मुख्यमंत्री रहे, एक भी इरिगेशन प्रोजेक्ट आपने शुरू किया है तो जरा इसका नाम रायलसीमा की जनता को बता दीजिए।
तमाम लोग ये ट्वीट लिख रहे हैं कि ED ने Chandrababu Naidu के घोटाले को क्लीन चिट दे दी है। ये वही घोटाला है जिसमें Chandrababu Naidu को जेल जाना पड़ा था। बाकी ED जो है वो एक निष्पक्ष संस्था है, आपको तो पता ही होगा। इस तरीके की चीज़ें लिखाकर कहीं ना कहीं ED और सीबीआई पर भी सवाल जो है वो बोले जा रहे हैं कि ED जो कल तक Chandrababu Naidu को दोषी मानती थी, जेल ले गई थी, आज उन्हें कैसे उनके दामन को पाक साफ बता रही है। बाकी Chandrababu Naidu की ये जो खुशी है उन्होंने सिर्फ अपने साथ नहीं रखी है, उन्होंने जनता के साथ भी साझा किया है। अब आंध्र प्रदेश में जितने भी लीकर्स हैं, यानी कि जितने भी दारू हैं, वो सब 99 रुपीज़ में मिलेंगे।
देसी वाले से लेकर विदेशी ब्लैक डॉग से लेकर न जाने अलग अलग ब्रांड की जो जो दारू होती हैं, उन सब का दाम मिनिमम प्राइस जो है वो 99 रख दिया गया है। यानी कि मिनिमम और मैक्सिमम निन्यानवे रुपए में आप महंगी ब्रांड की भी ले सकते हैं, सस्ती वाली भी ले सकते हैं। तो इसको लेकर भी लोग जो है स्क्रीन पर देखिए कैसे कैसे चुटकुले लिख रहे हैं कि Chandrababu Naidu ने ED से छुटकारा पाया तो ये खुशी जनता के साथ कैसे शेयर की, पूरा पूरा शराब की एक तालाब जो है वो उड़ेल दी है जनता पर और जनता को कहा है। अब ये जो टैक्सेस होते हैं ना शराब पर, अल्कोहल पर, वो बहुत ज़्यादा लगते हैं, जिससे सरकार को बहुत फ़ायदा मिलता है। और इसी तरीके के एक घोटाले में आम आदमी पार्टी को भी लिया गया था लीकर घोटाले में, और अब Chandrababu Naidu ने जो इस तरीके से लीकर सस्ता कर कर कहीं ना कहीं जनता को एक तरीके से आप कर सकते हैं प्रोवोक करने की कोशिश है। जब ये इस तरीके की चीज़ें टैक्स फ्री होती हैं या सस्ती हो जाती हैं तो और ज़्यादा युवा वर्ग जो है वो इस तरफ आकर्षित होता है और इसकी वजह से युवा जो है वो बर्बाद हो जाता है, उसकी जवानी बर्बाद हो जाती है। बाकी Chandrababu Naidu को लेकर अलग-अलग तरीके के कमेंट जो है वो लगातार किए जा रहे हैं। विपक्ष उनको लेकर क्या कुछ कह रहा है ये हम आपको बताते हैं। सुप्रिया श्रीनेत हैं कांग्रेस की, उन्होंने लिखा है कि याद होगा सितंबर 2023 में Chandrababu Naidu जेल गए थे। अब ED ने उसी स्किल डेवलपमेंट कॉरपोरेशन से जुड़े मामले में घोटाले में जो है वो क्लीन चिट दे दी है। ये जादू इसलिए हुआ क्योंकि वो जो है वो Modi की वॉशिंग मशीन में धुल गए हैं। नरेंद्र Modi का विरोध करो तो भ्रष्टाचारी और उनके साथ आ जाओ तो केस खत्म ढोंगी। इस तरीके का जो है वो सुप्रिया श्रीनेत ने सवाल खड़ा किया। और ऐसा नहीं है कि सिर्फ सुप्रिया श्रीनेत ने ऐसा सवाल खड़ा किया, बहुत सारे लोग लगातार जो है उनके बारे में बोल रहे हैं। बोलता हिंदुस्तान ने लिखा है कि Chandrababu Naidu को 371 करोड़ रुपए के घोटाले में ED ने क्लीन चिट दे दी, दो महीने जेल में रह चुके हैं। इस तरीके की चीज़ें लिख कर ये बताया गया है कि कैसे जो है वो Chandrababu Naidu पर एक विशेष तरीके की राहत जो है वो सरकार का हितैषी होने की वजह से उन्हें मिल रही है। इस तरीके की चीज़ें कही जा रही हैं। ऐसे तमाम ट्वीट्स हैं जो लगातार किए जा रहे हैं और ये कहा जा रहा है कि Chandrababu Naidu जब से भाजपा की वॉशिंग मशीन में धुल कर आए हैं तब से उनके दामन के सारे दाग जो है वो साफ हो गए हैं। और ऐसा दामन साफ तभी हो सकता है जब आप सत्ता पक्ष के साथ गांठ में रहें, उनके सानिध्य में रहें, उनकी असीम कृपा के नीचे रहें। अगर आप विपक्ष के रोल में हैं, अगर आप सरकार के हितैषी नहीं बल्कि विरोधी हैं, तो इस तरीके से ED, सीबीआई आपके पीछे पड़ सकती है, आपके ऊपर तमाम तरीके के केसेस आ सकते हैं। और ऐसा आरोप पहली बार नहीं लगा है, इससे पहले भी लगातार कई सालों से लग रहा है। और इस तरीके से Chandrababu Naidu को आज जो है ED ने क्लीन चिट दी है, वो फिर से सवालों के घेरे में आता है और कहता है कि कहीं विपक्ष जो लगातार बड़े-बड़े आरोप लगा रही थी उसमें बड़ी सच्चाई तो नहीं है। कहीं विपक्ष जो ये बात बार-बार कह रही है कि बीजेपी के वॉशिंग मशीन में जाकर सारे नेता के दाग धुल जाते हैं और ED सीबीआई का डर दिखाकर जो है वो सरकार नेताओं को अपने पक्ष में करना चाहती है, उसमें सच्चाई तो नहीं है। अब इस तरीके की घटनाएं आम जनता के मन में भी एक सवाल कुलमुला देती हैं, एक सवाल जो है वो खड़े कर देती हैं कि क्या कांग्रेस जो कह रही है वो सच तो नहीं, कहीं सिर्फ राजनीति ही नहीं, सच तो कांग्रेस नहीं कह रही है। ऐसे बड़े सवाल जो है वो लगातार बोले जा रहे हैं और अलग-अलग तरीके से कमेंट कर कर ED का मजाक बनाया जा रहा है। वॉशिंग पाउडर और वॉशिंग मशीन दिखाकर ये कहा जा रहा है कि इसी वॉशिंग मशीन से जो है वो शरद, शरद पवार और तमाम बड़े-बड़े नेताओं के साथ अब जो है वो Chandrababu Naidu भी धुल गए हैं। बाकी Chandrababu Naidu को आज जो क्लीन चिट मिली है उस पर आप क्या कहना चाहते हैं वो हमें ज़रूर लिखकर बताइएगा कि क्या सच में बीजेपी वॉशिंग मशीन जैसी कोई चीज़ है और Modi वॉशिंग पाउडर जैसी कोई चीज़ है, या ये सिर्फ कांग्रेस द्वारा बनाया गया एक एजेंडा है जिसका इस्तेमाल जो है वो किया जाता है जनता को एक राजनीतिक एंगल देने के लिए, या उन, उनके, उनकी अपनी ये जो राजनीतिक उपज है। बाकी आप अपनी राय हमें लिखकर ज़रूर बता सकते हैं। अलग-अलग तरीके के कमेंट जो है वो लगातार देखने को मिले, तो हमने सोचा आपके साथ साझा किया जाए और ये बताया जाए कि करीब दो महीने से जिस मामले में जेल में रहे Chandrababu Naidu, आज उसी मामले में ED ने उन्हें जो है वो क्लीन चिट दे दी है। तो अगर ED ऐसे ही सबको, हर नेता को बार-बार पकड़ती है अलग-अलग गलत-गलत मामले में और बाद में उसे क्लीन चिट दे देती है, तो ऐसे ED पर भी जो है वो सवाल पूछा जाना चाहिए और ये पूछा जाना चाहिए कि कहीं नेताओं को परेशान करने के लिए ED ऐसे, ऐसे किसी भी मामले को तो नहीं उठा देती। बाकी आप अपनी राय हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर ज़रूर बताइएगा। नमस्ते, मैं पल्लवी हूँ, आप भारत एक नई सोच देख रहे हैं। अगर आप मेरा वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमें फॉलो करिए, यूट्यूब पर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करिए, चैनल को शेयर ज़रूर करिएगा, वीडियो शेयर ज़रूर करिएगा। बाकी बहुत बहुत धन्यवाद।